Hi everyone, this is the sixth lecture on cultural studies और आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों? क्योंकि Raymond Williams, जिसका बहुत बड़ा नाम है कल्चरल स्टडीज में और Cultural Materialism के लिए ये जाना जाता है, तो मैं समझता हूं कि आज का लेक्चर जो है this is going to be very important, ठीक है, आपके नेट पर्सपेक्टिव से भी और कल्चर स्टडीज को अच्छे से समझने के लिए भी, ठीक है। इसके मैं वर्क्स बताऊंगा, इसकी बहुत सारी टर्म्स भी है, उसको भी समझाऊंगा। अगर पॉसिबल हुआ इस वीडियो में मैं अगर पूरा कर पाया तो ठीक है, नहीं तो मैं इसका दूसरा पार्ट बनाऊंगा, उसको भी जरूर देखना, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा कि इसको मैं पूरे सत्रह मिनट की वीडियो में खत्म कर दूंगा मैक्सिमम, ठीक है। तो Raymond Williams was born in nineteen twenty one। ये कहां बॉर्न हुआ था? He was a Welsh, ठीक है, वेल्स एक कंट्री है, वहां पे ये पैदा हुआ था, ठीक है। तो ही इसका जो कंट्रीब्यूशन है, मैंने बताया ब्रिटिश न्यू लेफ्ट का, ही वाज द अर्लीस्ट, मतलब कि बहुत ही इंपॉर्टेंट था ये, जो कि ब्रिटिश न्यू लेफ्ट मैंने बताया था, जो पहले भी मैंने वीडियोस बताई है, उसमें भी जो राइटर्स की मैंने बात की है वो ब्रिटिश न्यू लेफ्ट में उनका एक कंट्रीब्यूशन रहा है। तो he was the intellectual and spokesperson for the pre British New Left, ठीक है, जो स्टार्टिंग में ब्रिटिश न्यू लेफ्ट जो स्टार्ट हुई थी उसका स्पोक्स पर्सन था, बहुत ही इंटेलेक्चुअल था। इसका Cultural Materialism भी समझाऊंगा, दो, दो चार और जो टर्म्स है बहुत अच्छे से समझाऊंगा इस वीडियो में, ठीक है। तो इसका क्या था कि ये कैम्ब्रिज से पढ़ा, ठीक है, वहां पे ये प्रोफेसर भी बना, प्रोफेसर था ये कैम्ब्रिज में, ठीक है, ड्रामा का। And he was a prolific writer, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये थियरिस्ट ही था, इसने बहुत तरह तरह के वर्क्स लिखे हैं, जैसे इसने रियलिस्ट नॉवेल्स भी लिखे हैं, इसने टेलीविजन ड्रामा भी लिखा है, इसने पॉलिटिकल मैनिफेस्टोज भी लिखे हैं, ठीक है। तो ऐसी ऐसी चीजें, he was a prolific writer और he was influenced by F R Leavis. F R Leavis मैंने आपको बताया था, वो उसका ग्रेट ट्रेडिशन उसका एक वर्क है, तो ट्रेडिशन की बात करता है एफ आर लेविस। ये भी ट्रेडिशन की बात करेगा, इसकी एक टर्म है ट्रेडिशन से रिलेटेड, वो भी मैं आपको भी समझाऊंगा, <clears throat> ठीक है। तो एफ आर लेविस से ये काफी इन्फ्लुएंस हुआ था। मैंने पहले भी बताया कि Raymond Williams and Richard Hoggart, these two people were influenced by F R Leavis, ठीक है। अब मैं आगे आपको इन, इसकी दो तीन बुक्स बता रहा हूं, ठीक है। दो बुक्स जो इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसकी दो बुक्स थी, ठीक है। सबसे पहला है culture and society, culture and society 1782 1950, ये टाइटल का ही हिस्सा है, ठीक है। पब्लिश हुई है 1958 में। मैंने एक पिछली शायद इंट्रोडक्टरी सेशन में मैंने ये पब्लिकेशन डेट नहीं बताई, 1782 1950 बताया था, लेकिन ये टाइटल का हिस्सा है, ठीक है, कल्चर एंड सोसाइटी 1958 में। Another book is the long revolution, the long revolution, ठीक है, 1961। तो ये दो, दो इसकी जो बुक्स है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी जो Cultural Materialism मैं आपको बताने वाला हूं, चलो मैं उसी वक्त उसकी बुक उसी वक्त ही बताऊंगा आपको, ठीक है। तो अब Cultural Materialism की बात कर लेते हैं ना। मैं डस्टर कहाँ ढूंढ ढूंढूं अब, हम्म, बीच बीच में गुम हो जाता है, क्या करें इसका।
चलो Cultural Materialism की बात करते हैं। Cultural Materialism, अब this concept was given by Raymond Williams in the book Culture and Materialism, ठीक है। ये बुक थी 1980 में ये बुक आई है। थोड़ा फीका हो गया मार्कर, मैं दूसरा यूज कर लेता हूं। हाँ, Cultural Materialism, this is the concept, ठीक है, ये टर्म है। और कल्चर एंड Materialism 1980 ये बुक है जिसमें इसने इसकी बात की है। अब Cultural Materialism है क्या, पहले समझ लो। Cultural Materialism है related to new historicism. New historicism की वीडियो चेक कर लेना, मैंने अच्छे से बताया उसमें। न्यू हिस्टोरिसिज्म में और इसमें थोड़ा सा मैं फर्क भी बताऊंगा आपको। तो ये अमेरिकन न्यू हिस्टोरिसिज्म से थोड़ा सा रिलेटेड था। ये जो कल्चरल मटीरियलिस्ट्स जो लोग होते थे वो क्या करते थे, वो किसी भी एक हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट को उठाते थे, ठीक है, हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट को उठाते थे और उसको एनालाइज करते थे, रिक्रिएट करते थे। क्या रिक्रिएट करते थे? एक पर्टिकुलर हिस्ट्री की मोमेंट को, एक पर्टिकुलर हिस्ट्री की मोमेंट को रिक्रिएट करते थे। कैसे? हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स उठाते थे, ठीक है। अब उसमें वो एक चीज और भी देखते थे, उसमें वो हेजेमोनिक, हेजेमोनिक फोर्सेस, हेजेमोनिक फोर्सेस को भी स्टडी करते थे। हेजेमनी एंटोनियो ग्रामशी की टर्म है, वैसे हेजेमनी उससे पहले भी एग्जिस्टेंस में था। हेजमन्स कहते थे जो लोग डोमिनेट करते थे, कोई एक सिटी है, कोई स्टेट है, कोई दूसरी जगह जो डोमिनेट करते हैं किसी लोगों पे या किसी स्टेट पे, उसे हेजमन्स कहते थे, डोमिनेंट ग्रुप। तो हेजेमनी वही है। एंटोनियो ग्रामशी की ही हेजेमनी ये लेता है Raymond Williams. तो एंटोनियो ग्रामशी तो ये कहता है कि किसी, जब हम किसी जगह रूल करते हैं, हम उनको इमोशनल ब्लैकमेल करते हैं और उन पे अपनी चीजें थोपते हैं और उनको ये रियलाइज करवाते हैं कि हमारा जो चीज है वो बेटर है, हमारा जो वैल्यू सिस्टम है, हमारा जो कल्चर है वो बेटर है आपसे, और वो मान भी जाते हैं, ठीक है। रूल बाय कंसेंट, ठीक है, मर्जी से रूल करना, ठीक है। तो ये हेजेमोनिक फोर्सेस को देखना, अब कल्चरल मटीरियलिस्ट्स क्या करते हैं हिस्ट्री में जाके, ठीक है, हेजेमोनिक फोर्सेस देखते हैं कि उस वक्त क्या हेजेमोनिक फोर्सेस रही होगी जिन्होंने कैननिकल और हिस्टोरिकल जो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट्स थे उनको अप्रोप्रिएट किया, उनको अपने अधीन किया, ठीक है, और बहुत सारी चीजें बदली, उसमें बदलाव लाया, ठीक है। तो Cultural Materialism क्या चीज है? Materialism होता है कोई भी ऐसी फिजिकल फॉर्म में जो चीज होती है, मतलब कि माइंड से अलग, जिसको टच किया जा सके, ठीक है। मटीरियल, मटीरियल जैसे आजकल के लोग हैं, है ना, लड़कियां हैं या लड़के कुछ भी है, हो सकता है कई लड़कियां ऐसी भी होती है गोल्ड डिगर्स टाइप, जो फ्रेंडशिप से ज्यादा कार देखेगी, उसका आईफोन देखेगी, उसका पैसा देखेगी, घर देखेगी लड़के का, ठीक है, तो वो मटीरियलिस्ट लोग होते हैं, ठीक है। तो Cultural Materialism भी वही है कि कल्चर में Materialism को ढूंढना, ठीक है, कल्चर और Materialism का एक अमालगमेशन है ये, ठीक है। तो आप बस इतना सा याद रखो कि Raymond Williams की Cultural Materialism टर्म है जिसमें एक हिस्टोरिकल एस्पेक्ट की जो बात होती है, मैं आपको इसके चार एलिमेंट्स भी बताऊंगा। और एक बंदा था ग्राहम होल्डरनेस, ग्राहम होल्डरनेस, उसने कोई बात बोली है, G R A H A M Holderness, H O L D E R N E double S. इसने कहा है that culture, cultural materialism is a politicised, politicised form of historiography, politicised form of historiography. अब मैंने आपको बताया अन-, जो न्यू हिस्टोरिसिज्म होता है उसमें भी वैसे बहुत सारी चीज़ें, बहुत बैकग्राउंड देखा जाता है, किस टाइम पर टेक्स्ट लिखा है, क्या उस टाइम राजा था, क्या पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स थे, क्या सोशल, क्या इकोनॉमिक, ठीक है, ये सारे एस्पेक्ट्स देखे जाते हैं उसमें। अब इसमें भी ये चीज़ देखी जाती है, लेकिन इसमें पॉलिटिक्स जो होती है वो थोड़ा जब मेन फोकस रहता है हमारा पॉलिटिक्स पे, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि जो कल्चर स्टडीज के ये तीन चार राइटर्स जो मैं करवा चुका हूँ ये मार्क्सिस्ट थे, तो Raymond Williams का भी एक मार्क्सिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू था, ठीक है। तो अ पॉलिटिसाइज्ड फॉर्म ऑफ हेजमनी, ठीक है, तो ये ग्राहम होल्डरनेस ने ये बात कही है। हिस्टोरियोग्राफी ओ है यहाँ, ठीक है, historiography, H I S T O R I O G R A P H Y, a politicised form of historiography. अब दो लोग थे, एक था जोनाथन डोलीमोर, एक था एलन सिनफील्ड। अब मुझे नहीं पता इसमें से लड़का कौन है लड़की कौन है, दोनों लड़के या दोनों लड़कियां, भगवान जाने। तो जोनाथन डोलीमोर एंड एनल, एलन सिनफील्ड, इन्होंने एक बुक लिखी पॉलिटिकल शेक्सपियर। ये इसी चीज की बात करता है Raymond Williams की, जो पुराने जो हेजेमनिक फोर्सेस थी उन्होंने सारे कैननिकल वर्क्स, कैननिकल वर्क्स होते हैं कोई लॉफुल या ऑथराइज वर्क्स जो होते हैं फेमस, जैसे शेक्सपियर है, ऑस्टन है, उन चीज़ों को अप्रोप्रिएट किया, उसमें अपने कल्चर को थोपा, ठीक है, ऐसी ऐसी चीज़ों की बात करता है ये। तो इन्होंने ये लिखा था political Shakespeare, Jonathan Dollimore and anal and Alan Sinfield, इन दो लोगों ने ये लिखा था। अब इस बुक में ये चार जो है एस्पेक्ट्स बताते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स बताते हैं। किसके कैरेक्टरिस्टिक्स बताते हैं? Cultural Materialism के। इसको याद रख लेना, मैं मिटा रहा हूं ना, हम इसी की बात कर रहे हैं। ये चार एस्पेक्ट्स बताते हैं, चार कैरेक्टरिस्टिक्स बताते हैं। सबसे पहला है हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट, हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट, ठीक है। दूसरा है क्लोज टेक्सचुअल एनालिसिस, ठीक है, historical context, close textual analysis. तीसरा है पॉलिटिकल कमिटमेंट। मैंने आपको भी बताया कि पॉलिटिक्स पे इनका काफी जोर रहता है, पॉलिटिकल कमिटमेंट।
ठीक है। चौथा है थियोरेटिकल मेथड, थियोरेटिकल मेथड, ठीक है। ये चार चीजें याद रख लेना, ये चार कैरेक्टरिस्टिक्स बताए किसने, जोनाथन डोलीमोर एंड एलन सिलफील्ड ने पॉलिटिकल शेक्सपियर में 1985 में ये वर्क आया है, ठीक है। किसके बारे में, Cultural Materialism क्या है, हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट होता है उसका मेन एक। दूसरा, अब हिस्टोरिस जो न्यू हिस्टोरिसिज्म है उसमें क्लोज टेक्सचुअल एनालिसिस नहीं होता है, ये होता है न्यू Criticism का एक ये कैरेक्टरिस्टिक है। लेकिन कल्चर मटेरियलिस्ट जो लोग हैं वो टेक्स्ट को भी एनालाइज करते हैं, ठीक है। न्यू हिस्टोरिसिज्म वालों के लिए टेक्स्ट से कुछ उनको लेना देना नहीं था, उनको लेना था उसके बैकग्राउंड से कि उसका बैकग्राउंड क्या है। लेकिन यहाँ पे ये क्लोज टेक्सचुअल एनालिसिस भी करते हैं कल्चरल मटेरियलिस्ट जो लोग हैं। फिर पॉलिटिकल कमिटमेंट है इनके, ठीक है, पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स ये ढूंढेंगे उसमें, और थियोरेटिकल मेथड तो है ही, थियरी के साथ ही चलेंगे ये, ठीक है। कल्चर मटेरियलिस्ट की जो थियरी है, ठीक है, और Cultural Studies को भी उसके साथ ब्लेंड करेंगे ये, ठीक है। तो ये सारी चीजें याद रखनी है आपने। तो Cultural Materialism तो फिलहाल यही है। वैसे काफी कॉम्प्लेक्स था ये, मुझे भी समझने में काफी टाइम लगा, तो मैंने कोशिश की है कि मैं आपको समझा पाऊं। जितना मैंने समझाया है उतना याद रख लेना है ना, उतना भी काफी है। इतना भी आपने याद रख लिया ना जो मैं चीजें आपको बता रहा हूं, तो वो भी आपको बहुत हेल्प करेगी जीवन में। बाकी जो एक्स्ट्रा होगा आप कहीं से भी पढ़ सकते हो, है ना। फिलहाल इतनी सी वीडियो में मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं आपको सारी चीजें करवाऊं, ठीक है। अब इसका एक और वर्क था, Marxism and literature, Marxism and literature, इसमें भी इसने Cultural Materialism की बात की। ये ऐसे ही याद रख लो, वर्क है ना, 1977 में आया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। जो मैं वर्क्स आपको बता रहा हूं वो सारे याद रखने हैं, ठीक है। दूसरा, इसने ना पोस्ट मॉडर्निज्म की भी बात की है, ठीक है। कल्चरल जो, अ, पॉलिटिक्स थी पोस्ट मॉडर्निज्म के टाइम में, लेट कैपिटलिज्म, ये लेट कैपिटलिज्म फ्रेडरिक जेमसन बात करता है इस बारे में। मैंने फ्रेडरिक जेमसन वाली वीडियो में बताया है आपको, पोस्ट मॉडर्निज्म की प्लेलिस्ट चेक करना आप, ठीक है। तो उसमें उस, उस चीज की ये पोस्ट मॉडर्निज्म की किस वर्क में बात करता है, इस वर्क में, टुवर्ड्स 2000, ठीक है, टुवर्ड्स 2000 1983 में आया है ये, ठीक है, ये टाइटल है, ठीक है। इस वर्क में एक इसका पोस्ट्यूमसली एक वर्क आया मरने के बाद, ये भी पूछा जा सकता है कभी भी कि पोस्ट्यूमसली इसका कौन सा आया है, वो है द पॉलिटिक्स इन मॉडर्निज्म, ठीक है, 1989 पोस्टुमसली, ठीक है। द पॉलिटिक्स, मैं चेक कर लेता हूं इसका टाइटल एक बार मिलेगा अगर, द पॉलिटिक्स ऑफ मॉडर्निज्म है, सॉरी है ना, मैं थोड़ा सा यहाँ डाउट हो रहा था, द पॉलिटिक्स ऑफ मॉडर्निज्म 1989, ठीक है। तो ये तीन वर्क्स इसके मैंने आपको बता दिए। अब मैं आपको इसकी कुछ टर्म्स बताने वाला हूं, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स है।
सबसे पहले आता है आपका क्या आता है, Selective Tradition की बात करता हूं पहले, Selective Tradition. अभी Selective Tradition की क्या बात करता है, देखो great tradition F R Leavis भी बात करता है, तो उससे इन्फ्लुएंस था ही है, तो थोड़ा ट्रेडिशन की बात तो करेगा ही। अब ट्रेडिशन में क्या है, वैसे ट्रेडिशन का ये माना जाता है कि बहुत लंबे समय से जो रीत चली आई है वो ट्रेडिशन, लेकिन ये कहता है कि ट्रेडिशन वो नहीं है। ट्रेडिशन एक पर्टिकुलर समय में, प्रेजेंट समय में जो एक क्लास है उनकी जो इंटरेस्ट है, सेलेक्टिव इंटरेस्ट है, वो भी ट्रेडिशन हो सकता है। अब वो ट्रेडिशन किसका है, हेजमनिक लोग जो है, मतलब कि अमीर लोग, बड़े लोग, डोमिनेंट क्लास। डोमिनेंट क्लास, अब देखो मैं अमीर हूं, मुझे कुछ पसंद है, ठीक है, तो मैंने एक ट्रेंड सेट कर दिया। अब देखो ट्रेंड कौन सेट करता है, अमीर लोग सेट करते हैं ना। हमारा फैशन है कहां से आता है, न्यूयॉर्क से आता है, क्या पहनना क्या है, क्योंकि वो अमीर लोग है, बड़े देश है, ठीक है, वहां से ये आता है ट्रेंड यहाँ पे। तो ये यही बात कहता है कि ट्रेडिशन जरूरी नहीं कि सदियों से चला आया, ट्रेडिशन हो सकता है जो डोमिनेंट लोग हैं उनका जो फैशन है, उनका जो इंटरेस्ट है, उनका जो Selective Tradition है, जो वो सेलेक्ट करते हैं अपने इंटरेस्ट के हिसाब से, वो हमारा Selective Tradition है, ठीक है। तो ट्रेडिशन जो है वो सिलेक्टिव भी हो सकता है, ये इसकी एक टर्म है, याद रख लेना। दूसरा है इसका structure of feeling, structure of feeling, ठीक है, ये काफी कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स सी चीज है। अब इसका मैं बताता हूं, मैंने एक जो बुक अभी आपको बताई द लॉन्ग रेवोल्यूशन, उस बुक में इसने एक एनालॉजी दी है, ठीक है। किस चीज की एनालॉजी दी है इसने, केमिस्ट्री से एक एनालॉजी दी है। इसने बोला एक होता है सॉल्यूशन, ठीक है, एक होता है precipitation, P R E C I P I T A T I O N, solution and precipitation. Solution होता है लिक्विड, ठीक है, जो कि मिला हुआ है आपस में। प्रेसिपिटेशन होती है सॉलिड फॉर्म उसी चीज की, ठीक है, सॉलिड फॉर्म, ठीक है। तो सॉल्यूशन ये कहता है कि सॉल्यूशन जो है एक लिव्ड एक्सपीरियंस है, ठीक है, एक जीता जागता सबूत है, जीता जागता एक तजुर्बा है, ठीक है। सॉल्यूशन एक लिव्ड एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो ये बोलता है कि हमारे जो कल्चर्स होते हैं उसमें एक फीलिंग होती है, फीलिंग का एक स्ट्रक्चर होता है। अब मान लो मेरा कल्चर है, ठीक है, मान लो मैं हिंदू हूं, आप भी हिंदू हो, ठीक है, मैं राम भगवान को देखता हूं, आप भी राम भगवान को देखते हो, आपको जो फीलिंग आई वही मुझे फीलिंग आई। क्यों? क्योंकि हमारा जो स्ट्रक्चर है माइंड में बना हुआ एक फीलिंग का, वो सेम है, ठीक है। तो Structure of feeling वो चीज है। तो ये कहता है कि जो प्रेसिपिटेशन तक पहुंचते पहुंचते ना चीज मतलब अलग सी हो जाती है, उसका कोई इतना इंपॉर्टेंस रहता नहीं है। लेकिन अगर आपने लिव्ड एक्सपीरियंस का मजा लेना है, एक सेंस लेनी है लिव्ड एक्सपीरियंस की, तो सॉल्यूशन उसके लिए मेन चीज है, ठीक है। तो ये जो सॉल्यूशन है इसको ये Structure of feeling कहता है। ये एक ऐसी फीलिंग है जो कि हेजेमोनिक, हेजेमोनिक ये बात कर रहा है फिर से, जो हेजेमोनिक फोर्सेज है, बड़ी क्लासेज है, उन, उनसे अलग है ये फीलिंग, ठीक है। ये एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में ही पाई जाएगी, ठीक है, जो वो दूसरे उनके सिमेंटिक, जो उनके साइंस और सिंबल्स है उनसे हटके है, ठीक है। ये Structure of feeling एक फीलिंग है, बस आप इतना सा समझ लो, है ना, इतना काफी है, थोड़ा आइडिया आपको हो गया। डिटेल में आप पढ़ सकते हो इंटरनेट पे इसको, अगर मैं थोड़ा सा चूक गया हूं बताने में, ठीक है, क्योंकि टाइम भी कम है। एक वीडियो में मेरा मकसद है कि मैं एक वीडियो में इसको कंप्लीट करूं, ठीक है।
सॉल्यूशन एंड प्रेसिपिटेशन ये याद रख लेना, एनालॉजी लॉन्ग रेवोल्यूशन में दी है किसके लिए, स्ट्रक्चर ऑफ फीलिंग्स के लिए, ठीक है। इसने तीन चीजों की और बात की है, वो तीन चीजें हैं residual, emergent and dominant. Residual, emergent, dominant, ये कल्चर की बात की है कि residual culture, emergent culture and dominant, ठीक है। इसने ये Cultural Materialism का ही आगे इस एक फॉर्म है ये, ठीक है। इसने तीन चीजों की बात की। Residual कल्चर वो है जो कि पिछला कल्चर था और उसका कुछ बच गया है पार्ट, मतलब कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस जो पहले भी हुआ करती थी और अभी भी एग्जिस्टेंस में है, अभी भी चला हुआ, उसका थोड़ा सा पार्ट कहीं ना कहीं बाकी है, बचा हुआ है, ठीक है, वो Residual है, ठीक है। Emergent क्या चीज है? Emergent है जो कि इमर्ज अभी हो रहा है, कोई ऐसा कल्चर, कोई ऐसी प्रैक्टिस, कोई ऐसी वैल्यू सिस्टम जो इमर्ज हो रहा है, ठीक है। अभी मतलब आने वाले टाइम में हो सकता है वो डोमिनेंट हो जाए, लेकिन अभी वो इमर्ज हो रहा है, ठीक है। Dominant क्या है? वो हेजेमनी वाला, ठीक है, हेजेमनी। Dominant, Dominant वही हेजेमोनिक फोर्सेस जो डोमिनेंट है सोसाइटी में, कल्चर जो डोमिनेंट है वो डोमिनेंट आ गया, Emergent, Residual, ये तीन चीजों की बात करता है ये, ठीक है। Selective Tradition बता दिया, स्ट्रक्चर ऑफ फीलिंग बता दिया, Residual, Emergent, Dominant बता दिया। ये कहीं भी आए ये तीन चीजें मान लो, समझ लो कि Raymond Williams का ही क्वेश्चन है, ठीक है। ये सब कुछ मैंने आपको बता दिया, Cultural Materialism भी बता दिया। इसका एक और वर्क बता देता हूं, the country and the city, and the city, the country and the city 1973 में ये वर्क आया है, ठीक है। और एक इसका एक और वर्क है कीवर्ड्स 1976, ठीक है, ये वर्क भी याद रख लेना, ठीक है, 1973। So thank you so much, आज के लिए इतना ही काफी है, अपना टाइम हो गया। तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो आप, और मस्त रहो, आबाद रहो, खुश रहो, ठीक है। अब अगले लेक्चर में मिलते हैं हम लोग।